आधी रात को जब मेरी आँख खुली तो मैंने देखा कि मेरा पति बिस्तर पर नहीं था। मैं जैसे ही कमरे से बाहर निकली, मुझे कुछ दूर ज़मीन पर कुछ पड़ा हुआ दिखाई दिया। मैं जब आगे बढ़कर गई तो वह एक साड़ी थी। थोड़ा आगे और बढ़ी तो पेटीकोट और चोली पड़ी हुई थी। ये सब देख मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया। तभी चांदनी रात में मुझे सीढ़ियों के नीचे कुछ अजीब सा दिखाई दिया। मैंने जैसे ही पलट कर देखा तो मेरे होश उड़ चुके थे, क्योंकि वहाँ पर तो मेरा पति और मेरी जेठानी एक साथ, वह इस कदर खोए हुए थे कि उन्हें किसी भी चीज़ का होश नहीं था। मेरा नाम गीता है। मैं 22 साल की एक बहुत ही खूबसूरत लड़की हूँ। सुंदरता के मामले में तो मैं बहुत भाग्यशाली रही हूँ, लेकिन वैसे मेरी किस्मत कुछ खास अच्छी नहीं रही, क्योंकि मेरे माँ बाप बचपन में ही चल बसे। इसके बाद मेरे चाचा चाची ने ही मेरी परवरिश की। परवरिश क्या की, बल्कि एक नौकरानी की तरह मुझे अपने घर में रखा। मुझे बचपन से ही पढ़ने का बहुत शौक़ था, लेकिन मेरे चाचा ने मुझे पढ़ाने से साफ इनकार कर दिया। पर जब मैंने उनसे रो रो कर बहुत ही विनती की, तब उन्होंने मुझे इस शर्त पर पढ़ने की इजाज़त दी कि जब मैं उनके घर का पूरा पूरा काम करूँ और उनके बच्चों को भी संभालूँ, तब जाकर वो मुझे पढ़ने देंगे। उस वक्त तो मैं पढ़ने के लालच में इस सब में हामी भर दी, लेकिन समय के साथ साथ मेरे लिए सब कुछ एक साथ संभालना बहुत मुश्किल हो जाता था, क्योंकि चाची तो पानी का गिलास उठाकर भी नहीं रखती थी और फिर सुबह भी घर का सारा काम करके जाओ और स्कूल से वापस लौटने के बाद भी सारा काम करो। साथ ही घर में मवेशी भी पाले हुए थे, उनका चारा पानी भी मुझे ही करना पड़ता था। इस सबसे मेरी कमर टूट कर रह जाती थी, लेकिन फिर भी मेरे चाचा चाची को मुझ पर ज़रा सा भी तरस नहीं आता था। मैं अक्सर रात को रो रो कर अपने माँ बाप को याद किया करती थी कि वह खुद तो मरकर चले गए, लेकिन मुझे इस नरक में अपने पिछले कर्मों के पापों की सज़ा भुगतने के लिए छोड़ गए। धीरे धीरे ये समय बीता और मैंने जैसे तैसे करके बारहवीं पास किया और जब ग्रेजुएशन करने की बारी आई तो मेरे चाचा ने कॉलेज की फ़ीस भरने से साफ इनकार कर दिया। लेकिन मैं कुछ भी करके ग्रेजुएशन कंप्लीट करना चाहती थी। मुझे खेती बाड़ी की अच्छी जानकारी थी और जैविक खेती के बारे में पढ़ना मुझे बहुत पसंद था। इसीलिए मैं गांव में जो भी किसान थे उनके खेतों में अच्छी फसल उगाई जाए, इसके लिए जैविक खेती से जुड़ी हुई कई सारी जानकारियों के बारे में मैं उन्हें बताने लगी, जिसके बदले में खुश होकर वह लोग मुझे कुछ पैसे दे दिया करते थे और उन पैसों को जोड़कर मैंने कॉलेज में एडमिशन ले लिया और अपनी पढ़ाई को जारी रखा।
मैंने सोचा था कि मैं कृषि के क्षेत्र में ही आगे कुछ बेहतर करके दिखाऊँगी, क्योंकि मैं शुरू से अपने गाँव के किसानों को बहुत ही बुरे हालातों में देखा करती थी। कई किसान तो ना जाने कितने ही कर्ज में डूबे हुए थे, लेकिन उनके खेतों में इतनी अच्छे फसल नहीं हो पाती थी जिससे कि वह अपना सारा कर्जा चुका सकें और नए नए तरह के साधनों को खरीदना उनके बस की बात भी नहीं थी। पर जैविक खेती एक ऐसा ज़रिया थी जिसमें कम लागत में सही तरीके से एक अच्छी फसल को उगाया जा सकता था। इसीलिए मैंने सोचा कि मैं कृषि के क्षेत्र में कुछ बेहतर करूँगी और हमारे किसानों का भला करूँगी। इधर मेरे सपनों ने कुछ उड़ान भरना शुरू किया ही था कि एक दिन जब मैं कॉलेज से वापस लौट कर आई तो मुझे अपने घर में बहुत सारे लोग बैठे दिखाई दिए। काफ़ी देर तो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया, लेकिन जब वह लोग चले गए तो चाचा चाची ने मुझे ये फैसला सुना दिया कि एक हफ्ते में ही मेरी शादी है। शादी का नाम सुनते ही ऐसा लगा कि जैसे मेरे सर पर तो आसमान ही टूट पड़ा हो। मैंने उनके आगे बहुत हाथ पैर जोड़े कि मैं अभी शादी नहीं करना चाहती हूँ, बल्कि मैं तो पढ़ना चाहती हूँ, लेकिन भला मेरी उस घर में कौन सुनने वाला था। एक हफ्ते में ही मेरी शादी कर दी गई। वह पूरा हफ्ता मैंने रो रो कर ही बिताया, लेकिन कोई नहीं था जो मेरे आंसुओं पर तरस खाता। ये तो मैं अच्छे से समझ रही थी कि चाचा चाची मुझसे अपनी जान छुड़ाना चाहते हैं, लेकिन इस बीच मैंने देखा था कि लड़के वाले चाचा चाची को बहुत सारे रुपए देकर गए थे, जिससे मुझे पूरी बात समझ आ रही थी कि क्यों उन्हें मेरी शादी की इतनी जल्दी पड़ी हुई थी। इसका मतलब साफ था कि लड़के की शादी कहीं भी हो नहीं रही होगी और इसी वजह से वह उल्टा वह लोग चाचा चाची को पैसे देकर गए थे। खैर, शादी के बाद जब मैं विदा होकर अपने ससुराल पहुँची तो शादी की पहली रात तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे मेरा पति तो मुझे बहुत ही ज़्यादा चाहता है। पहली रात में उसने अपनी सारी कसर मुझसे पूरी कर ली और अगले ही दिन से वह मेरे साथ ऐसे व्यवहार करने लगा जैसे कि वह कोई अजनबी हो। अचानक से उसे क्या हो गया था, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। खैर, मैंने सोचा कि शायद आदमी ऐसे ही होते हैं, मनमौजी टाइप के। मैंने भी सब कुछ अपनी किस्मत मान लिया था, पर मैंने अपने पति से एक उम्मीद सी लगाई थी कि मैं उसे अपने सपनों के बारे में बताऊँगी और उसे कहूँगी कि मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ। लेकिन शादी के कुछ ही दिनों के बाद मेरे सारे सपने बिखर कर रह गए थे, क्योंकि अब तो धीरे धीरे मेरे पति ने मुझसे बात करना भी बंद कर दिया था। वह सिर्फ मुझसे मतलब भर की ही बात करता था। मैंने उससे कई बार पूछने की कोशिश भी की कि आखिर ऐसा क्या हो गया है कि उसे मुझमें कोई भी रुचि नहीं है, पर वह मेरी किसी भी बात का कोई खास जवाब नहीं देता। मेरे ससुराल में मेरे जेठ जेठानी, ननद, मेरी जेठानी की चार साल की बेटी और मेरी सास थी। मेरे जेठ जी शहर में एक बड़ी कंपनी में काम करते थे और वह ज़्यादातर बाहर ही बने रहते थे। जब से मेरी शादी होकर आई थी तब से मैंने उन्हें एक बार भी नहीं देखा था। लेकिन अपनी ननद रेखा के मुंह से मैंने सुना था कि जेठ जी साल में मुश्किल से एक महीने के लिए ही घर लौट कर आते हैं। मुझे अपनी जेठानी पर बहुत तरस आता था। मैं यही सोचती थी कि शायद इस घर के आदमी ऐसे ही हैं, उन्हें अपनी पत्नियों से कोई भी मतलब नहीं है। एक मेरा पति है जो पहली रात बिताने के बाद से ऐसे हो गया है जैसे कि मुझे जानता ही नहीं है, और ठीक इसी तरह से मेरे जेठ भी ऐसे ही हैं जिन्हें अपनी पत्नी और उसकी इच्छाओं की कोई भी कदर नहीं है, बल्कि वह उसे इतने इतने महीने के लिए छोड़कर दूसरे देश में बैठे हुए हैं और बस पैसा कमाने में लगे पड़े हैं। लेकिन ऐसा पैसा भी आखिर किस काम का जिसमें आप अपने ही परिवार को समय ना दे पाएँ। इस सब में मैं किससे क्या कहती जब मैं खुद अपने पति को नहीं समझा पा रही थी। मेरी चौथी चलने के बाद जब मैं अपने ससुराल वापस आ रही थी तो मेरी चाची ने मुझे साफ कह दिया कि अब यहाँ पर कभी भी लौट कर आने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनकी इस बात से मुझे कुछ खास गहरा धक्का भी नहीं लगा था। मैंने बस उनसे पलट कर इतना ही कहा कि मैं खुद भी अब यहाँ कभी नहीं आना चाहती। मेरी इस बात पर वह मुझे घूर घूर कर देखने लगी और फिर मैं वापस अपने ससुराल चली आई। मेरी पहली रसोई थी और मैं किचन में जब कुछ मीठा बनाने के लिए गई तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि पूरे घर में कहीं भी नया पेंट नहीं किया गया था, लेकिन किचन में नया पेंट करके उसे चमाचम करके चमका दिया गया था। आखिर यह कौन सा तरीका होता है? पेंट करना ही था तो फिर पूरे घर में ही कर दिया होता। लेकिन हर घर की अपनी अपनी लीला है, इसीलिए मैंने उस वक्त बहुत ज़्यादा नहीं सोचा। धीरे धीरे जैसे जैसे समय बीत रहा था, मेरी ननद रेखा से मेरी खूब पटने लगी थी, क्योंकि मेरे पति को तो मुझसे कुछ खास मतलब नहीं होता था। इसीलिए मैं सारा सारा दिन रेखा के कमरे में ही बिताती, पर ना जाने क्यों मुझे ऐसा लगता था कि जैसा रेखा जो है वो कुछ डरी सहमी सी रहती है। मेरी जेठानी तो मुझसे कुछ खास बातचीत नहीं किया करती थी। इस वजह से मैं और रेखा घर का काम निपटा कर एक साथ बैठकर कई घंटे गप्पे मारा करते थे। मेरी सास ज़्यादातर घर के बाहर चारपाई डाले गांव की औरतों के साथ बतियाती रहती थी। रेखा अभी कॉलेज में थी, इसीलिए मैं उसकी पढ़ाई में भी मदद कर देती थी। उसे पढ़ते हुए अक्सर मैं अपने सपनों के बारे में सोचती तो मेरी आंख भर आती थी। लेकिन अब तो जो आखिरी उम्मीद मुझे अपने पति से थी वह भी ख़त्म हो चुकी थी।
इसीलिए मैंने अपने सपनों को अपने सीने में दफन कर लिया था। पर शायद मेरी इच्छा को मेरी ननद रेखा ने भांप लिया था और इसीलिए जब एक दिन उसने मुझसे बहुत पूछा तो मैंने उसे सब कुछ बता दिया। लेकिन मैं फूट फूट कर रोने लगी। उसने मुझे गले से लगा लिया। वह कहने लगी कि भाभी, आप चिंता मत करो, मैं आपकी पढ़ाई को लेकर अम्मा से बात करूँगी। मेरी ननद ने मेरी सास से जब मेरी पढ़ाई के बारे में बात की तो उन्होंने उससे कोई भी खास जवाब नहीं दिया। वह तो उस वक्त जैसे किसी सोच में गुम हो गई कि तभी मेरी जेठानी दनदनाती हुई आई और कहने लगी कि अब बस यही तो रह गया है, इस घर की बहुएँ अब कॉलेज जाएँगी, बहू का काम घर का चूल्हा चौका करना है, ना कि किताब कलम लेकर बैठना। हम भी तो आए हैं इस घर में, हमें तो किसी ने नहीं पूछा, और अगर इतनी ही रईस थी तो अपने घर ही बनी रहती, यहाँ आने की ज़रूरत ही क्या थी। अपनी जेठानी के मुँह से इस तरह का दो टूक जवाब सुनकर मेरे तो होश ही उड़ चुके थे। मुझे धीरे धीरे ये समझ में आने लगा था कि मेरी जेठानी मुझसे जलती है या फिर वो मुझे पसंद नहीं करती, इसी वजह से वह शायद मुझसे बिल्कुल भी बात नहीं करती थी। इधर मेरे और मेरे पति के बीच में दूरियाँ बढ़ती ही जा रही थीं, लेकिन मैं इन दूरियों को कम करना चाहती थी, इसीलिए मैं छोटे छोटे प्रयास करती रहती थी ताकि अपने पति को अपने साथ व्यस्त रख सकूँ। लेकिन एक दिन जब मैं कमरे में जा रही थी और मेरे पति आँगन में बैठे थे तो मैंने उन्हें इशारा करके अपने पास बुलाया। उनसे कहा कि वह मुझे ये मंगलसूत्र पहना दें। इतना कहकर मैं कमरे के अंदर चली गई, लेकिन मेरे पति नहीं आए। इसीलिए मैंने खिड़की से जब बाहर झाँक कर देखा तो मेरे पति मेरी जेठानी की ओर देख रहे थे और मेरी जेठानी उन्हें इशारे से मेरे पति को मना कर रही थी कि वह कमरे में बिल्कुल भी ना जाएँ। ये देखकर मुझे कुछ शक सा होने लगा कि आखिर मेरी जेठानी मेरे पति को मेरे करीब आने से क्यों रोक रही है। उस दिन के बाद से मैंने अपनी जेठानी पर पैनी नज़र रखनी शुरू की तो मैंने नोटिस किया कि मेरा पति जहाँ जहाँ भी जाता था मेरी जेठानी भी उसके पीछे पीछे जाती। जैसे अगर मेरा पति छत पर जाता तो थोड़ी ही देर में मेरी जेठानी बहाना बनाकर छत पर चली जाती। अगर मेरा पति गाय भैंसों का चारा पानी कर रहा होता तो खुद भी सारा काम धाम छोड़कर उसके साथ में ही चारा पानी करवाने में मेरे पति की मदद करने लगती। ये सब देखकर मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा था। मुझे लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी जेठानी को मेरे पति से कुछ उम्मीदें जाग रही हों, क्योंकि उनका खुद का पति तो यहाँ पर है ही नहीं। इसीलिए मैंने सोचा कि मेरे जेठ को शहर गए हुए काफ़ी महीने हो चुके हैं और अब उन्हें यहाँ वापस आना चाहिए। मैंने इस बारे में जब अपनी सास से बात की तो वह मुझसे कहने लगी कि उन्होंने तो चिट्ठी लिखकर पहले ही जेठ को घर आने को कहा था, लेकिन जेठ ने अभी आने से इनकार कर दिया है।
उसे तो घर आना पसंद ही नहीं है। न जाने शहर की ऐसी कैसी आबो हवा लगी है उसे कि वह घर वालों से तो बिल्कुल मिलना ही नहीं चाहता है। ना ही उसे अपने बीवी बच्चों से कोई मतलब है और ना ही किसी और से। मैंने जब इस बारे में रेखा से बात की कि तुम्हारे बड़े भैया आखिर किस किस्म के इंसान हैं, क्या उन्हें अपनी पत्नी की याद नहीं आती? इस पर रेखा कहने लगी कि याद कैसे आएगी जब पत्नी ही मना कर देती हो। उसके मुंह से ये बात सुनकर मैं दंग रह गई। लेकिन जब मैंने रेखा से दोबारा पूछा कि तुम ये क्या कह रही हो, तो वह अचानक से मेरी बात सुनकर सकपका गई और कहने लगी कि कुछ नहीं भाभी, वो तो बस मेरे मुंह से ऐसे ही निकल गया था। मैंने रेखा से कहा कि तुम मुझसे झूठ बोलोगी? मैं तुम्हारी भाभी कम और सहेली ज़्यादा हूँ। क्या तुम मुझे नहीं बताओगी कि तुम मुझसे क्या छुपा रही हो? तो रेखा कहने लगी, दरअसल अम्मा मुझसे ही भैया को चिट्ठी लिखवा कर भिजवाती हैं और भाभी भी भैया को जो भी चिट्ठी लिखकर भेजती है वह डाक खाने में डालने मैं ही तो जाती हूँ। एक दिन यूं ही मेरा दिल किया कि मैं पढ़ूँ तो सही कि एक पत्नी अपने पति से चिट्ठी में कैसी बातें करती है। इसीलिए मैंने जब भाभी की चिट्ठी खोलकर थोड़ी सी पढ़ी तो मैं ये पढ़कर दंग रह गई कि भाभी ने तो भैया को घर आने से साफ इनकार कर दिया था। वह उन्हें इस बात के लिए उकसा रही थी कि वह इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने पर ही ध्यान दें, ना कि घर गृहस्थी पर। यहाँ पर भाभी अपनी बच्ची को आराम से संभाल रही हैं और उनके घर वालों का भी ध्यान रख रही हैं। उन्हें इस समय खूब मेहनत से पैसे कमाने हैं। मुझे तब ये पढ़कर बड़ी हैरानी हुई थी कि भाभी इतने महीने भैया से दूर रहती हैं, क्या उन्हें उनकी याद नहीं आती? एक तरफ अम्मा उन्हें चिट्ठी लिखकर घर बुलाती हैं और दूसरी तरफ भाभी उन्हें घर ना आने की हिदायतें देती रहती हैं। इसीलिए और भैया अब घर लौटकर नहीं आते, क्योंकि उनको तो यही लग रहा होता है कि पैसे कमाने के लिए यही सही उम्र है और भाभी की बातों में आकर वह घर ना आने का फैसला ले लेते हैं। लेकिन मैंने तो आज तक अम्मा को ये बात नहीं बताई, वरना भाभी तो मुझसे लड़ लड़ के मेरा तो सारा दिमाग ही खा जाती। रेखा की इस बात ने मुझे हद से ज़्यादा हैरान कर दिया था। भला मेरी जेठानी कैसी औरत थी जो अपने पति से दूरी बनाकर रखना चाहती थी और दूसरी तरफ मैं उसे अपने पति के करीब जाते हुए देखा करती थी। अब मुझे अपनी जेठानी पर गुस्सा आने लगा था। इसी सब के बीच एक दिन सुबह सुबह ही मैंने रेखा के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनी। जब मैं बाहर निकल कर गई तो उसकी हालत बहुत ख़राब थी। वह यहाँ वहाँ देखकर बुरी तरह से बौखला रही थी और अपनी माँ के आंचल में छुप रही थी और कह रही थी कि वह आ गई है माँ, वह आ गई है, वह किसी को भी नहीं छोड़ेगी। उसकी सांसें बुरी तरह से चढ़ी हुई थीं। मैंने उस वक्त उसे शांत करने की कोशिश की, लेकिन मेरी सास रेखा को मुझसे छुड़ाकर अपने कमरे में ले गईं। मैंने उनसे पूछने की भी कोशिश की कि आखिर रेखा को ऐसा हुआ क्या है।
पर मेरी सास ने कहा कि उसे दरअसल मिर्गी के दौरे पड़ते हैं और कुछ नहीं। इतनी तो मैं बेवकूफ़ नहीं थी कि मिर्गी के दौरे कैसे पड़ते हैं इसकी मुझे कोई भी जानकारी ना हो। मुझे अच्छे से याद था कि वह बार बार यही दोहरा रही थी कि वह आ गई है और वह किसी को नहीं छोड़ेगी। शाम को मैंने देखा कि मेरी सास एक आदमी को रेखा के कमरे में लेकर गई और उन्होंने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। लेकिन वह आदमी कौन था मुझे समझ में नहीं आ रहा था और मेरी पूछने की हिम्मत भी नहीं हुई, क्योंकि मेरी सास तो मुझे कुछ बताना ही नहीं चाहती थी। अगले दिन जब मैं रेखा से मिलने उसके कमरे में गई तो मुझे उसकी हालत काफ़ी ठीक लग रही थी, पर तब मैंने उसके हाथ में एक ताबीज़ बंधा हुआ देखा, जिससे मैं समझ गई कि शायद वह जो आदमी कल आया था उसने ही रेखा को ये ताबीज़ बांधा है। पर आखिर क्यों? रेखा किस बात से डर रही है? मैंने जब रेखा से भी इस बारे में बात करने की कोशिश की तो उसने बहाना बनाकर टाल दिया। कहने लगी कि वो दरअसल मैंने बुरा सपना देखा था और इसीलिए मैं इतना डर गई थी। पर इतने दिनों में मैं रेखा को बहुत अच्छे से जान गई थी और मुझे साफ दिख रहा था कि वह मुझसे ज़रूर कुछ छुपा रही है। इसी बीच एक दिन जब मेरे पति हमारे एक रिश्तेदार की शादी में गए हुए थे तो सुबह जब गाय भैंसों के चारा पानी का समय हुआ तो मेरी सास ने रेखा को भूसे वाले कमरे से भूसा लाने को बोला, पर रेखा ने तो साफ इनकार कर दिया। बल्कि उस वक्त वह इतनी बुरी तरह से डरी हुई थी कि जैसे उसने तो कोई भूत देख लिया हो। मेरी सास उसे बार बार समझा रही थी कि वहाँ कुछ नहीं है, ये सब ड्रामा बंद करो। मेरी बुढ़ी हड्डियों में इतनी ताकत नहीं बची है कि मैं इतना सारा भूसा निकाल कर अकेले लेकर जाऊँ। पर रेखा ने साफ इनकार कर दिया कि भले ही आज गाय भैंसों को चारा ना मिले, लेकिन मैं उस कमरे में कदम हरगिज ही नहीं रखूँगी। इतना कहकर रेखा वहाँ से चली गई। मेरी सास रेखा पर बुरी तरह से चिल्लाने लगी तो मैंने उनसे कहा कि वह रेखा से कुछ ना कहें, आज गाय भैंसों का चारा पानी मैं कर दूँगी। इसके बाद मैंने सारा काम निपटाया और मैं वापस रेखा के पास गई। मैंने उससे पूछा कि तुम्हें उस कमरे में जाने से इतना डर क्यों लग रहा था? रेखा कहने लगी कि वहाँ दरअसल अंधेरा बहुत रहता है और बस इसीलिए मैं वहाँ नहीं जाना चाहती। मैं रेखा का हाथ अपने हाथों में थामा और उससे कहा कि रेखा, आखिर ऐसी क्या बात है जो तुम मुझसे छुपा रही हो? उस वक्त रेखा की आंखों में आंसू आ गए और वह जैसे ही मुझसे कुछ कहने वाली थी कि तभी मेरी सास वहाँ पर आ गई और उन्होंने मुझे घर के दो चार काम बता दिए। फिर मैं मजबूरन वह काम करने के लिए चली गई। लेकिन अब यह सब कुछ मेरे दिमाग में एक जगह पर अटक कर रह गया था।
मुझे अब इस घर में लगने लगा था कि ज़रूर ऐसा कोई राज है जो मुझसे छुपाया जा रहा है, लेकिन वह क्या था ये मेरी समझ से परे था। फिर एक दिन मेरी सास कहने लगी कि मेरी जेठानी के बच्चे का जन्मदिन आ रहा है, तो वह जेठ जी को बुलाना चाहती थी। लेकिन मेरी जेठानी ने इस बात से साफ इनकार कर दिया। कहने लगी कि जन्मदिन ही तो है, कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी ना है, इसीलिए उन्हें वहाँ आराम से काम करने दो। मेरी जेठानी जुबान की बहुत तेज़ थी, इस वजह से मेरी सास भी उनके सामने अक्सर चुप हो जाया करती थी। खैर, उस वक्त तो मैं भी उनकी इस बात पर कोई खास ध्यान नहीं दिया, लेकिन इधर मेरे पति का रवैया मेरे प्रति बिल्कुल वैसा ही था जैसा अब तक चला आया था। उसी दिन रात को अचानक ही मेरी आँख खुली और जब मैं पलट कर बिस्तर पर मैंने देखा तो मेरे पति वहाँ पर नहीं थे। पहले तो मैं कुछ देर चुपचाप लेटकर उनका इंतज़ार करती रही, लेकिन जब वह काफ़ी देर तक वापस लौट कर नहीं आए तो फिर मुझसे रहा नहीं गया। मैंने सोचा कि मैं एक बार बाहर जाकर देख कर आती हूँ कि आखिर ये बाहर करने क्या गए हैं। मैं जैसे ही अपने कमरे से बाहर निकली कि कुछ ही दूर आगे बढ़ने पर मुझे एक साड़ी और उसके बाद बाकी के कपड़े पड़े हुए नज़र आए। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब क्या है। मुझे लगा कि हो सकता है छत पर कपड़े टांगने के लिए डाले गए हों और हवा से उड़कर वह यहाँ आंगन में नीचे गिर गए हों। लेकिन तभी मुझे सीढ़ियों के नीचे कुछ परछाइयाँ सी लगीं। मैंने जब खंभे के पीछे से छुप कर देखा तो मेरे होश उड़ चुके थे। सीढ़ी के नीचे जो जगह थी वहाँ पर मेरा पति और जेठानी बैठे हुए थे और उस वक्त मैंने उन्हें जिस हालत में देखा उससे तो मेरे खून में आग ही लग गई थी। मुझे उस वक्त अपने पति और जेठानी दोनों पर ही इतना गुस्सा आ रहा था कि मैं दोनों का सर फोड़ दूं, लेकिन मैंने जैसे तैसे करके अपना गुस्सा पी लिया। अब मैं अच्छी तरह से समझ चुकी थी कि मेरी जेठानी क्यों मेरे जेठ को घर वापस आने नहीं देती और मेरे पति को मुझसे मतलब क्यों नहीं था, क्योंकि उन दोनों को तो आपस में ही वह सब मिल रहा था जिसकी उन्हें लालसा थी। मुझे इतने दिनों में वैसे भी अपने पति से कोई खास लगाव नहीं हो पाया था, लेकिन जब मैं उसे ऐसी हरकतें करते हुए देखा तो अब तो मेरे दिल में उसके लिए नफ़रत सी पैदा हो गई थी। इसलिए मैंने फिर एक चाल चली। मैंने अपनी जेठानी के नाम से एक चिट्ठी लिखकर रेखा के हाथों डाक खाने में भिजवा दी। और ठीक जेठानी के बच्चे के जन्मदिन वाले दिन सुबह सुबह ही तड़के मेरे जेठ घर आ गए। इधर मेरे जेठ का घर आना हुआ कि उधर मेरी जेठानी के चेहरे का तो रंग ही उड़ चुका था।
उनकी हालत ख़राब हो चुकी थी। साफ पता चल रहा था कि उन्हें जेठ के आने से कोई खास खुशी नहीं हुई थी और मेरा पति भी परेशान दिख रहा था। लेकिन मैंने अब सोच लिया था कि इन दोनों का पर्दाफाश अब मैं सारे घर वालों के सामने करके ही रहूँगी। ये जो खेल इतने समय से खेला जा रहा है, उसे कुछ भी करके मुझे ख़त्म करना था। मेरे जेठ जब वापस शहर से आए तो वह सभी घर वालों के लिए कुछ ना कुछ लेकर आए थे। मेरे लिए भी वह एक बहुत ही सुंदर सी साड़ी लेकर आए। शादी के बाद पहली बार मैं अपने जेठ से मिली थी। उन्हें देखकर मुझे उन पर बहुत तरस आ रहा था कि वह अपनी पत्नी पर इतना भरोसा करते हैं, लेकिन उनकी पत्नी उन्हें इस कदर धोखा दे रही थी। जेठ ने बताया कि वह अब दो महीने की छुट्टी लेकर आए हैं और अब आराम से ही यहाँ से जाएंगे, तब तक थोड़ा खेती बाड़ी का काम देखेंगे। जेठ की ये बात सुनकर जेठानी तो बुरी तरह से बौखला गई थी और वह जेठ से लड़ने लगी कि वह इतने दिन की छुट्टी लेकर क्यों आए। तो मेरे जेठ ने कहा कि तुम भी बड़ी अजीब औरत हो, खुद ही तुमने मुझे चिट्ठी भिजवाकर यहाँ आने के लिए कहा और अब तुम खुद ही मुझसे झगड़ा कर रही हो। लेकिन मेरी जेठानी को तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि उसे नहीं पता था कि वह चिट्ठी तो मैंने भिजवाई थी। वह तो इतना दिमाग गर्म किए हुए बैठी थी कि अपने सोचने समझने की शक्ति ही खो बैठी थी और बार बार बस जेठ से इस बात को लेकर झगड़ा करने लगती थी कि अगर तुम दो महीने यहाँ घर पर ही बैठे रहोगे तो फिर वहाँ कमाई कौन करेगा। जबकि जेठ उससे बार बार कह रहे थे कि मैंने कहा ना कि मैं यहाँ खेतों में काम करूँगा, खेती बाड़ी देखना भी तो बहुत ज़रूरी है। धीरे धीरे समय बीत रहा था और मेरे जेठ खेतों में काम करने के लिए जाने लगे थे। लेकिन एक दिन वह खेत से संबंधित अपनी समस्याएं सास को बताने लगे कि खेत में इस तरह के कीड़े लग रहे हैं जिससे फसल बहुत ख़राब हो रही है और मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। मैंने जब उनकी बात सुनी तो मैंने उन्हें जो सबसे बेहतर उपाय था वह बताया, जिसे सुनकर वह बहुत खुश हो गए और मेरी बुद्धिमत्ता की तारीफ़ करने लगे और कहने लगे कि वाकई में रमेश को बहुत ही समझदार पत्नी मिली है। लेकिन उन्हें जो तरीका मैंने सुझाया था वह कुछ उन्हें समझ में नहीं आ रहा था, इसीलिए मैंने उनसे कहा कि आप चाहें तो मैं आपके साथ खेत पर चल सकती हूँ। इस पर पहले तो जेठ थोड़ा सा झिझके, लेकिन जब सास ने भी देखा कि इस विधि को अपनाने से घर को फ़ायदा हो सकता है तो उन्होंने कहा कि तुम इसके साथ में रेखा को भी लिए जाना। इसके बाद तो जैसे एक सिलसिला सा चल निकला। मैं अक्सर जेठ जी और रेखा के साथ खेत पर जाकर फसलों का ध्यान रखने लगी थी। गांव वालों को भी जब मेरी तरकीबों के बारे में पता चला तो उन्होंने भी मुझसे तरह तरह की विधियों के बारे में पूछना शुरू कर दिया और जब उन्हें फ़ायदा होने लगा तो वह सब भी मेरी बहुत तारीफ़ करने लगे।
और मुझे पैसे भी मिलने लगे। एक दिन जब हम सभी शाम को बैठकर एक साथ खाना खा रहे थे तो मेरे जेठ ने मुझसे कहा कि तुम्हें तो खेती बाड़ी की बहुत ही अच्छी समझ है, तो तुम खेती बाड़ी से संबंधित ही आगे की पढ़ाई क्यों नहीं करती हो। उनकी इस बात से मेरा तो मुंह ही उतर गया और मेरी सास का भी। इस पर तुरंत ही मेरी जेठानी तपाक से बोली कि बस अब यही तो रह गया है, तुम्हारा भी दिमाग खराब हो गया है। इसके घर वाले इसे पढ़ा नहीं पाए तो बस अब तुम ही तो रह गए हो इसके ठेकेदार। इस पर मेरे जेठ ने तुरंत ही जेठानी को डांटा कि वह अपनी ज़ुबान कम चलाया करे। उन्होंने कहा कि उसे इतनी अच्छी समझ है और अगर जिस चीज़ का ज्ञान है उससे संबंधित पढ़ाई करेगी तो अपने साथ साथ और भी लोगों का तो भला करेगी। उस दिन जेठ की बात सुनकर मेरे दिल में जो मेरे सपने थे वह एक बार फिर से उड़ान भरने लगे थे। अब तक जिस चीज़ की उम्मीद मैं अपने पति से लगाए बैठी थी वह उम्मीद मुझे मेरे जेठ में नज़र आ रही थी। थोड़ी देर के बाद हम सब अपने कमरे में सोने के लिए चले गए। मैं जब किचन में पानी पीने के लिए गई तभी मैंने जेठ और सास को कुछ ऐसी बातें करते सुना जिससे मैं दंग रह गई। जेठ कहने लगे कि क्या गीता को मंजू के बारे में पता है? इस पर मेरी सास ने तुरंत ही जेठ को इशारा किया कि वह धीरे से बात करे। वह कहने लगी कि गीता को मंजू के बारे में कुछ नहीं पता और ना ही कभी पता चलना चाहिए। इसी में हम सबकी भलाई है, क्योंकि अगर एक बार यहाँ से ये बात उछली तो गांव तक जाएगी और जैसे तैसे हम लोगों ने इस बात को दबा लिया है। मेरे जेठ मेरी सास से नाराज़ होकर कहने लगे कि माँ, तुमने ये बहुत बड़ा पाप किया है और देख लेना तुम्हारे इस पाप की सज़ा कहीं हम सब घर वालों को ना मिले। इतना कहकर मेरे जेठ तो वहाँ से चले गए, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर जेठ ये सब क्या बातें कर रहे थे। अगले ही दिन मैं रेखा के पास गई और मैंने रेखा से पूछा कि ये मंजू कौन है? मेरे इस सवाल से रेखा अचानक ही लड़खड़ाकर नीचे गिर गई। उसकी ऐसी हालत देखकर मैं तो दंग ही रह गई थी। उसकी सांसें बुरी तरह से चढ़ गईं। मैंने उससे कहा कि आखिर कौन है ये मंजू जिसका नाम सुनते ही तुम्हारी हालत ऐसी हो गई। लेकिन रेखा तो इतनी बुरी तरह से घबरा गई कि जैसे मैंने न जाने क्या पूछ लिया हो। वह मुझसे बचकर बाहर निकलना चाहती थी, पर मैंने उस दिन रेखा को अपनी कसम खिलाकर कहा कि अगर आज तुमने मुझे मेरे सारे सवालों का जवाब नहीं दिया तो मैं कभी भी फिर तुमसे बात नहीं करूँगी। इसके बाद रेखा ने मुझे जो कुछ भी बताया इसकी कल्पना तो मैंने कभी सपने में भी नहीं की थी। दरअसल मंजू मेरे पति की पहली पत्नी थी जिसने खुद को आग में जलाकर ख़त्म कर दिया था, लेकिन इन सभी घर वालों ने मिलकर उसको रातों रात भूसे वाले कमरे में दफना दिया और गांव में सब जगह ये बात फैला दी कि मंजू तो कहीं किसी के साथ भाग गई है।
मंजू के घर वालों में कोई भी नहीं था, इसीलिए अब इस दुनिया में कोई ऐसा नहीं था जो उसके बारे में पता करता और बस इस बात को ठंडा कर दिया गया। रेखा ने मुझे ये भी बताया कि मेरे चाचा को मंजू के बारे में सब कुछ पता था और मुझे इस बात की खबर ना चले इसके बदले में मेरे चाचा चाची ने मेरे ससुराल वालों से ढेर सारे पैसे लिए थे। अब मुझे समझ आ रहा था कि वह पैसे मेरे चाचा चाची को किस लिए दिए गए थे और पूरे घर को छोड़कर सिर्फ किचन में ही पेंट क्यों किया गया है, ताकि किचन में जो आग के निशान थे उन्हें पूरी तरह से छुपाया जा सके। मैंने रेखा से सवाल किया कि लेकिन मंजू ने आखिर खुद के साथ ऐसा क्यों किया? इस सवाल पर रेखा ने चुप्पी साध ली, लेकिन मैंने उसे झकझोरते हुए कहा कि आज मुझे हर हाल में तुमसे पूरी सच्चाई सुननी है, वरना तुम्हारी खैर नहीं। इसके बाद रेखा अजीब तरह से यहाँ वहाँ पहले तो देखने लगी, फिर डरते हुए कहने लगी कि वह मरी नहीं है, वह आज भी इस घर में भटकती है और देखना वह हम में से किसी को भी नहीं छोड़ेगी। मैंने कहा, क्यों, वह हम सबको क्यों नहीं छोड़ेगी? रेखा कहने लगी, क्योंकि उसकी मौत हम सब की वजह से हुई। मैंने रेखा से कहा कि तुम मुझे साफ साफ बताओ आखिर बात क्या है। इसके बाद रेखा ने कहा कि दरअसल रमेश भैया और बड़ी भाभी के दोनों के बीच में गलत रिश्ता है, जिसके बारे में मंजू को पता चल गया था और मंजू ने जब इस बात की शिकायत खुलेआम हम सबसे की तो माँ ने इस बात को दबा दिया, क्योंकि माँ रमेश भैया से बहुत प्यार करती है और वह बचपन से ही उसकी हर गलती को छुपाती आई है और उसने इस बार भी उसकी इस गलती को छुपा दिया और डांट डपट के पट्टी पढ़ा के मंजू भाभी को भी शांत करा दिया। लेकिन जब से मंजू भाभी को भैया और बड़ी भाभी के बारे में पता चला था तब से तो बड़ी भाभी और भी ज़्यादा शेर हो गई थी। वह तो खुलेआम मंजू भाभी के सामने ही उनके पति के साथ वह सब करती जो एक पत्नी कभी भी नहीं देख सकती थी। इससे वह बेचारी दिमागी रूप से परेशान रहने लगी। मैंने रेखा से कहा कि लेकिन तुम्हारे बड़े भैया वह यह सब कैसे बर्दाश्त कर गए? तो रेखा ने बताया कि बड़े भैया को तो इस बारे में कोई जानकारी ही नहीं, उन्हें तो घर में सबने यही बताया कि मंजू पर किसी ऊपरी आत्मा का साया था, जिस वजह से उसकी दिमागी हालत ख़राब हो गई और उसने खुद को ख़त्म कर लिया और अपना खेल बड़ी भाभी आराम से खेल सकें, इसीलिए वह कभी भी बड़े भैया को यहाँ आने ही नहीं देती है और घर में सुख शांति बनी रहे इस वजह से अम्मा भी किसी से कुछ नहीं कहती। मैंने रेखा से कहा कि जब तुम्हारा छोटा भाई अपनी भाभी के साथ ही खुश था तो फिर तुम लोगों ने उसकी शादी मुझसे क्यों कराई? तो रेखा कहने लगी कि समाज को दिखाने के लिए ये सब किया गया और अम्मा को लगा कि शायद दूसरी बहू आ जाएगी तो भैया और भाभी सुधर जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वह लोग तो अभी भी अपनी मनमर्जी करते हैं। मुझे इसीलिए बड़ी भाभी से और छोटे भैया से बहुत नफ़रत होती है, लेकिन मैं कर भी क्या सकती हूँ, मेरी तो यहाँ कोई सुनने वाला भी नहीं है। मुझे आज भी मंजू भाभी की चीखती चिल्लाती हुई चीखें याद हैं। वह जिस वक्त किचन में जल रही थी, वह चिल्ला चिल्ला के गला फाड़ फाड़ कर कह रही थी कि वह इस घर में किसी को भी नहीं छोड़ेगी और वह अपना बदला लेकर ही रहेगी। मैंने रेखा से कहा, इसीलिए तुम्हें उसका भूत दिखाई देता है। इस पर रेखा ने बहुत ही डरते हुए धीरे से अपना सिर हिलाया। रेखा मुझसे कहने लगी, गीता भाभी, क्या आपको नहीं लगता कि मंजू भाभी को इंसाफ मिलना चाहिए? मंजू भाभी ने बहुत कुछ सहा था, लेकिन उसके साथ इंसाफ करने वाला कोई भी नहीं था और फिर हार कर उस बेचारी ने अपनी ज़िंदगी ही ख़त्म कर ली। लेकिन मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, आप ऐसा कुछ भी मत करना, क्योंकि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। आप मेरी प्यारी भाभी हो ना, मैं आपको खोना नहीं चाहती। मैंने रेखा को गले से लगा लिया और मैंने उससे कहा कि अपने पति और जेठानी का खेल मैं अपनी आंखों से पहले ही देख चुकी हूँ। इस बात पर रेखा दंग रह गई। मैंने उससे कहा कि लेकिन मैं इतनी कमज़ोर नहीं हूँ कि किसी और के पापों की सज़ा खुद को दूँ, बल्कि ये पाप जिसके हैं अब उसकी सज़ा खुद उन्हीं लोगों को मिलेगी। इसके बाद मैंने अपने पति और अपनी जेठानी पर नज़र रखना शुरू कर दिया, क्योंकि मुझे अच्छी तरह से पता था कि जब किसी इंसान को बुरे कर्म करने की लत लग जाती है तो वह सौ रास्ते ढूंढ कर निकालता है, लेकिन वह काम करके ही मानता है। और मुझे पता था कि भले ही जेठ जी यहाँ पर हैं, लेकिन मेरी जेठानी अपनी हसरत पूरी करने से पीछे नहीं हटेगी। इसीलिए जैसे ही एक दिन मैंने उन दोनों को आधी रात को एक साथ देखा, मैं तुरंत ही जेठ जी के पास पहुंची और मैंने उन्हें उठाया। उस वक्त तो मेरे जेठ जी को ये सब बहुत ही अजीब लगा कि मैं आधी रात को उनके पास आई, पर मैंने उनसे कहा कि मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, अभी मैं आपसे बस जैसा कहती जा रही हूँ आप चुपचाप वैसा ही करिए। इसके बाद मैं उन्हें उस जगह पर लेकर गई जहाँ वह दोनों थे और जब मेरे जेठ ने अपनी आंखों से वह सब देखा तो उनके होश उड़ चुके थे। मेरी जेठ ने मेरी जेठानी के कई सारे थप्पड़ रसीद दिए और मेरे पति को भी खूब पीटा। घर में आधी रात में बुरी तरह से हंगामा होते देख मेरी सास और ननद भी आ गए। पहले तो मेरी सास ने बीच बचाव करने की कोशिश की, लेकिन फिर मैंने जेठ को बता दिया कि इस सब के बारे में सास को तो पहले से ही जानकारी थी। इस पर मेरी सास बुरी तरह से शर्मिंदा हो गई और फिर मैंने रेखा से कहा कि आज जो भी सच्चाई है वह तुम साफ साफ अपने बड़े भाई को बताओ।
इसके बाद रेखा ने अब तक जो भी मंजू के साथ हुआ और किस तरह से इन सब लोगों ने उसके साथ जो किया, वह सब कुछ मेरे जेठ को साफ साफ बता दिया, जिसे सुनकर मेरे जेठ तो अपना सर पकड़कर बैठ गए और कहने लगे कि मैं कितना अभागा हूँ जो ऐसे पापियों के खानदान में पैदा हो गया। अब मुझे समझ आता है कि मेरी पत्नी मुझे घर वापस क्यों नहीं आने देती थी। मैं तो आज तक यही समझता रहा कि मेरी पत्नी मेरा भला चाहती है, वह चाहती है कि मैं जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की करूँ, लेकिन मुझे क्या पता था कि वह तो मेरी तरक्की की आड़ में मेरी पीठ के पीछे अपनी ही चाल चल रही थी और मेरे ही सगे भाई ने मुझे भी धोखा दिया। मैंने जेठ जी से कहा कि आज मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूँ। मैंने उनसे कहा कि जिस बच्चे के जन्मदिन को लेकर आप इतना खुश थे, वह बच्चा आपका नहीं बल्कि मेरे पति का ही है। ये सुनकर तो वहाँ खड़े हुए सभी लोगों के होश उड़ चुके थे। दरअसल जब मेरी जेठानी अपने बच्चे को लेकर मेरे पति से बात कर रही थी, तब मैंने उसके मुंह से सुन लिया था। वह अपनी बहुत ही डींगे बघार रही थी कि उसने कितनी होशियारी से मेरे पति के बच्चे को जेठ के बच्चे के नाम पर मढ़ दिया है और किसी को भी कभी शक भी नहीं हुआ। सुबह होते ही मेरे जेठ ने पुलिस को खबर कर दी और उन्हें सब कुछ बता दिया कि किस तरह से मेरे पति की पहली पत्नी को इन लोगों ने इस हद तक पहुंचा दिया था कि उसने खुद ही अपनी जान ले ली। इसके बाद जब भूसे वाले कमरे की खुदाई हुई तो मंजू का कंकाल जब्त कर लिया गया। मेरे पति और जेठानी को उनके किए की सज़ा मिल चुकी थी और मंजू को अब जाकर इंसाफ मिला था। मेरे जेठ ने अपनी पत्नी को तलाक दे दिया और इधर मुझे भी अपने भाई से तलाक दिलवाकर उन्होंने मुझसे कहा कि मैं अब आज़ाद हूँ और मैं अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए जो करना चाहूँ वो कर सकती हूँ। मैंने अपने जेठ से कहा कि आपने कहा था ना कि मुझे पढ़ना चाहिए, इसीलिए मैं पढ़ना चाहती हूँ। मैं अब तक गांव में जिन भी लोगों की अच्छी फसल उगाने में मदद करती आई थी, उससे मेरे पास थोड़े बहुत पैसे इकट्ठे हो गए थे। इसीलिए मैंने फैसला किया कि मैं शहर जाकर अपनी पढ़ाई खुद के दम पर आगे जारी रखूँगी और वहाँ कोई छोटा मोटा काम भी ढूंढ लूँगी। जब मैं चलने को हुई तो रेखा ने भी अपनी इच्छा जताई कि वह भी मेरे साथ वहाँ जाकर आगे की पढ़ाई करना चाहती है। मेरे जेठ ने इस बात की इजाज़त दे दी और फिर हम दोनों भाभी ननद या कहें कि सहेलियाँ एक साथ मिलकर शहर पढ़ने के लिए चले गए और फिर कुछ सालों के बाद मुझे कृषि विभाग में नौकरी मिल गई और रेखा एक सरकारी अध्यापिका बन गई। आज रेखा की शादी हो चुकी है और वह अपने जीवन में बहुत खुश है और इधर मेरे जेठ ने भी दूसरी शादी कर ली थी, लेकिन मैं अभी भी अपने उस सपनों के राजकुमार का इंतज़ार कर रही हूँ जो मुझे सच में दिल से प्यार करे। तो दोस्तों, आपको मेरे द्वारा लिखी हुई ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके मेरे चैनल को सपोर्ट करें। साथ ही अगर आप चाहें तो मुझे सुपर थैंक्स भी खरीद कर दे सकते हैं। सुपर थैंक्स का ऑप्शन आपको इस वीडियो के नीचे दिए हुए सभी ऑप्शंस में दिख जाएगा, जो कि हार्ट शेप में बने हुए डॉलर के साइन के तौर पर है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि आगे भी मैं आपको ऐसी ही अच्छी कहानियाँ सुनाती रहूँ। Thank you.